जेडीयू को एनडीए छोड़कर बिहार में।
देखा, हजारों की संख्या में लोग लखनऊ में थे। जब हमारी आखिरी बैठक थी उसमें बहन मायावती जी मुख्यमंत्री मुख्य अतिथि के रूप में थी। उसके बाद नौ अक्टूबर को आप लोगों के साथी भी थे, आप हमें याद है आपके लोगों से हमारी बातचीत भी उस दिन हुई, वो अचंभित थे कि पांच लाख आदमी अपने आप बहन मायावती जी को सुनने आ रहा है, जबकि सरकारी धन लगा करके वहां पांच हजार आदमी नहीं इकट्ठा हो रहा, वहां पांच लाख आदमी पूरे उत्तर प्रदेश से इकट्ठा हुआ। तो जो संदेशा था, जो देने की बात थी, वो उन्होंने तो अपनी इन बैठकों में करी और रोज प्रेस में जाने का काम, लोगों से मिलना, आज भी मीटिंग चल रही है, कल भी मीटिंग थी, आज सुबह भी मीटिंग थी। तो हमारी पार्टी जो है जमीन पे काम करती है, हमारी पार्टी दिखावे का काम नहीं कर रही।
इसी इसी से जुड़ा सवाल है मेरा सर। अभी हाल फिलहाल में आपने एक कार्यक्रम में कहा था कि अभी फिलहाल बहन कुमारी मायावती जी ने सैनिकों को जमीन पर उतार रखा है, बहुत जल्द वो भी लोगों के बीच आएंगी और जमीन पर दिखाई पड़ेंगी। अब तो चुनाव आयोग ने कह दिया कि न रैलियां होंगी, न पदयात्राएं होंगी, न नुक्कड़ सभाएं होंगी, तो फिर वो जमीन पर उतरेंगी कैसे?
नहीं, जमीन पे उतरने का मतलब क्या है? देखिए, क्या आप आप ये एक्सपेक्ट करते हैं कि या आप या आपके और लोग भी कि बहन मायावती जी सड़क पे पैदल चलने का काम करें तो जमीन में उतरने की बात होगी? बहन मायावती जी ने वो भी किया है, जब जरूरत जैसी पड़ती है वैसा किया जाता है। वो सड़क में भी चली हैं, उन्होंने पूरे प्रदेश को छाना है, एक एक जिले, एक एक गांव में गई हैं वो पूरे प्रदेश के, उनके टिप्स में पूरा प्रदेश का एक एक गांव उनके पास है, उनके उनकी नॉलेज में है कि कहां पर कौन है, कैसे लोग हैं, कैसे चल रहे हैं, हर तरह का संघर्ष करके वो आज यहां पर पहुंची हैं। लेकिन चुनाव आयोग ने अगर ये घोषणा कर दी है कि अभी हम पंद्रह तारीख तक नहीं करते, पंद्रह के बाद देखेंगे, पंद्रह तारीख के बाद अगर वो अलाउ करेंगे तो आपको जो हम लोगों की पार्टी की जो भी उस समय रणनीति होगी, तय होगा किस तरह से करना है, उस तरह से करेंगे, वरना जिस तरह से चुनाव आयोग ने कहा है उस तरीके से करेंगे। आज चुनाव आयोग कह रहा है कि आप रैली मत करिए, तो रैली तो हम लोग पूरे प्रदेश में कर चुके। अब हम लोगों ने हर जिले में, हर कॉन्स्टिट्यूएंसी में रैली कर ली है। हम जैसा कि मैंने आपको बताया कि हमारी कोई ऐसी असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी नहीं बची है जिसमें बहुजन समाज पार्टी ने तेईस तारीख से जब हम लोगों ने शुरू किया था अयोध्या से और आज तक उसको टच ना कर लिया और उसमें रैली ना कर ली हो। बहन मायावती जी भी जैसा जैसी रिक्वायरमेंट होगी उस हिसाब से वो करेंगी।
ठीक
हमारी पार्टी के सब लोग जो हैं, सिर्फ हमारी पार्टी जो है वो पॉलिटिकल पार्टी के साथ में एक मिशनरी मिशन भी है और हमारे लोग जुड़े हुए हैं। हमारे लोग अभी आपसे चर्चा हो रही है, हमारी पार्टी के जितने भी लोग हैं वो सब उसको उसको उनके पास सब ये चीजें पहुंच जाती हैं, वो देख लेते हैं, उनको मालूम होता है बहन मायावती जी ने आज क्या निर्देश दिया, क्या करना है, उस हिसाब से चलते हैं।
सर, इस कोरोना संक्रमण के दौरान सोशल मीडिया की क्या इंपॉर्टेंस वो हम सब ने देखा कि वर्चुअल माध्यम से हम अपनी बात लोगों तक पहुंचा पा रहे हैं बगैर मिले, दो गज की दूरी का ख्याल रखे हुए। और बीएसपी की बात की जाए तो ट्विटर से, सोशल मीडिया से, इन सब से बहुत लंबे समय तक दूरी रही बीएसपी की। आज आप बहुत सक्रिय हैं, हम देखते हैं कि दिन में आपके कई सारे ट्वीट आते हैं, मायावती जी के बहुत सारे ट्वीट आते हैं, लेकिन अब जबकि चुनाव आयोग ने कह दिया है कि वर्चुअल माध्यम से प्रचार प्रसार सब कुछ करना है और बहुत देरी से आप लोग आए सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर, तो क्या मन के किसी कोने में ये बात आती है क्या कि बहुत देर कर दी हुजूर आते आते?
नहीं नहीं, इसमें देर की कोई बात नहीं, आपको तो स्वागत करना चाहिए, मीडिया को तो बहुत खुश होना चाहिए। मीडिया तो हमसे कह रही थी कि आप लोग क्यों नहीं कर रहे हैं, इसको करिए। हमने उनकी बात मान ली, हमने आपकी बात मान ली और बात मान करके हम लोग इस, इस तरफ भी आ गए, इस मैदान में भी आ गए। हमारा जो नेटवर्क है वो सोशल मीडिया में हम लोग ट्विटर और इसके माध्यम से नहीं, वो लोग ऐसे भी डायरेक्टली कनेक्टेड रहते हैं। हमारा मैसेज, बहन मायावती जी का मैसेज अगर आज उन्होंने एक घंटे पहले दिया है, पूरी कंट्री में जो हमारे लोग हैं, सपोर्टर्स हैं, वर्कर्स हैं, उनके पास हम लोगों के ऐसा सिस्टम है जिसको खैर हम पब्लिकली डिस्क्लोज नहीं करेंगे, वरना और लोग नकल करने लगते हैं, ये भी नकल करने लगेंगे, बहुत सी नकल करी लोगों ने हम लोगों की, ये भी करेंगे, पर हमारे यहाँ तुरंत मैसेज चला जाता है। और सोशल मीडिया में आज अगर हम लोग आ गए तो हम लोग अगर आए तो उसका तो वेलकम होना चाहिए कि आप आ गए।
हो रहा है सर, उसका वेलकम हो रहा है। आ, हम अपने इस सवाल पर जाएं, ब्राह्मणों की माया। उससे पहले Akhilesh Yadav जी अब से थोड़ी देर पहले इस मंच पर आए थे, तब हमने उनको एक तस्वीर दिखाई। उस तस्वीर में मायावती जी और Akhilesh Yadav जी साथ साथ थे। 2019 में जब आप लोगों का गठबंधन हुआ था तो उनसे पूछा गया कि इस तस्वीर के बारे में आप क्या कहेंगे, तो बोले हम तो यही कहेंगे कि इनका आशीर्वाद हमको मिले, चुनाव के दौरान भी और चुनाव के बाद भी। तो क्या वो आशीर्वाद मिलेगा क्या उनको?
देखिए, जब 10 मार्च को जब नतीजे निकल आएंगे और जाहिर है कि जैसा कि है सामने, उसमें निश्चित रूप से उस दिन 10 मार्च को पूरा प्रदेश जिस चीज की आस है, आज जिसकी आस है वो यही है कि बहन मायावती जी मुख्यमंत्री बन के आए। तो मुख्यमंत्री जब बन करके आएंगी तो सबके लिए आएंगी, वो कोई भी होगा वहां पर, ये हैं या वो हैं, वो सभी लोग जितने जब वो मुख्यमंत्री के रूप में 10 तारीख को आएंगी तो 10 तारीख के बाद वो सभी के लिए मुख्यमंत्री होंगी, प्रदेश के लिए मुख्यमंत्री होंगी। वो किसी खाली सीमित नहीं रहेंगी जैसे आज के रोज है, जैसा 2012 से 17 था कि नहीं नहीं बस खाली ये लोग अपने हैं, इन्हीं का ख्याल रखना है, इन्हीं को नौकरी देनी है, इन्हीं को बचाना है, ये माफिया हैं तो इनको जाने दो, दूसरे हैं तो ये करो, बाकी ये, और जो अभी चल रहा है अभी भी वही सेम चीज चल रही है, वो दूसरी कुछ, कुछ लोगों को करते थे, ये तीसरे को करते हैं, कहते हैं नहीं नहीं अपने उनको छोड़ दो, और छोड़ने के साथ साथ में वो कहते हैं कि चलिए आगे बढ़ जाइए और इनके ऊपर अगर आपको कुछ करना है तो इनको मत करिए। लेकिन बहन मायावती जी के यहाँ ये नहीं है, वहां तो सब बराबर है। अब उनके यहाँ तो यहां तक है कि अगर खुद के मेंबर ऑफ पार्लियामेंट ने भी अपने हाथ में कानून लिया था, जब खाली 15 दिन पुरानी सरकार थी, उन्होंने उनको भी बुला करके अपने घर से हथकड़ी पहना करके और जेल भेजने का काम किया था, पूरे 5 साल तक जेल में रखने का काम किया था।
आ, आप जिस कानून व्यवस्था की बात कर रहे हैं, 2007 से 2012 के दौरान आप ये कहते हैं कि सबसे बेहतर कानून व्यवस्था रही। मौजूदा सरकार जब उसी कानून व्यवस्था को कायम करने की कोशिश करती है, बदमाशों अपराधियों का एनकाउंटर होता है, तो फिर आप लोग ब्राह्मण क्यों ढूंढने लगते हैं उसमें? मतलब ये क्यों लगता है कि ब्राह्मणों को टारगेट किया जा रहा है?
देखिए देखिए 500 ब्राह्मण ही खाली माफिया थे क्या? 500 ब्राह्मणों की हत्याएं हो गई, 100 ब्राह्मणों के एनकाउंटर हो गए, बस उनको खाली वही दिख रहे थे क्या?
विकास दुबे,
तो बता तो नहीं, खुशी दुबे की भी बात करिए। खुशी दुबे का क्या दोष था? वो तो एक दिन पहले शादी होकर के घर पे आई थी, दूसरे जिले से आई थी, उसकी तो शादी एक दिन पहले हुई थी, उसके तो हाथों की मेहंदी भी नहीं छूटी थी, उसको जेल में बंद कर रखा, आज डेढ़ वर्ष हो गया। सीधे मुख्यमंत्री कार्यालय से आज भी मॉनिटरिंग होती है कि खुशी दुबे को जेल से बाहर नहीं आना चाहिए, उसकी बेल नहीं होनी चाहिए। जिस तरीके से रेणु शर्मा के साथ में हाथरस में हुआ, एक पॉलिटिकल महिला, क्या था, ब्राह्मणी थे, इतना ही दोष है उसका। पॉलिटिकल महिला, उससे नाराज हो गए बीजेपी वाले कुछ लोग, उसको जेल भिजवा दिया फर्जी मुकदमे लगा के, उसके घर भर को भिजवा दिया, और बेल हो जाने के बाद भी पंद्रह दिनों तक उसको जेल से आने नहीं दिया बाहर, जब तक वो मर नहीं गई जेल के अंदर। तो ये क्या, ये क्या दिखाता है? किस तरीके से मंदिरों पे कब्जा हो रहा है, मंदिरों को तोड़ा जा रहा है, सनातन धर्म खत्म किया जा रहा है, मंदिरों में पंडितों की हत्या हो रही है। और क्या आप समझते हैं कि खाली मठ चलेगा? मठ के हिसाब से ठीक है, आप अपना मठ चलाइए, कोई नहीं आपको विरोध करता है, आप मठ में रहिए, आप मठ में काम करिए, आप मठ में पूजा पाठ करना वो भी करिए, लेकिन ये कि अगर आप एक कहें कि मैं तो महात्मा हूं और मैं महात्मा का रूप रखता हूं, मैं महात्मा का चोंगा पहनता हूं, इसलिए मुझे ये अधिकार हो गया कि हम लोगों की हत्या करवा से, हम लोगों को मरवाने का हुक्म देते हैं। वो तो खुलेआम कहते हैं कि मेरी तो नीति है कि रोको और ठोको। ये कौन सा महात्मा करेगा? ये कौन सा धर्मात्मा कहेगा कि हमारी ये नीति है कि किसी को रोको और ठोंक दो, और कानून के द्वारा नहीं, अपने हा, अपना अपने हाथ में कानून लेकर के ठोंकने का काम कर दो।
अपराधियों को ठोकने की बात कर रहे हैं।
तो ये तो दिखाता है कि किस तरह से या तो आप या तो आप मठ में रहिए, अगर आप बाहर आ रहे हैं, आप दूसरे रूप में आ रहे हैं, एक पॉलिटिशियन के रूप में आ रहे हैं, आप एक कहते हैं मैं महाराजा हूं, राजा हूं, तो प्रदेश का, तो आपको फिर सब पूरी प्रजा आपकी होनी चाहिए।
ठीक है, ठीक है सर, हम आखिरी हिस्से में हैं। तो मेरा सवाल है कि 2007 में जब आपने सोशल इंजीनियरिंग का फॉर्मूला दिया तो वो हिट रहा। 14 साल बाद क्या उसी फॉर्मूले के साथ आप लोग आगे बढ़ रहे हैं और ये लग रहा है कि एक बार फिर से वो कामयाब होगा, ब्राह्मण वोटर आपके साथ आ रहा है?
देखिए, मैं आपको ये निश्चित रूप से बता सकता हूं, पूरे प्रदेश में घूमने के बाद, पूरे 75 जिलों में ब्राह्मणों के बीच में, ब्राह्मणों के सम्मेलन करने के बाद, जिसमें हजारों की संख्या में ब्राह्मण आए थे, जितना 2007 में ब्राह्मण हमारे साथ जुड़ा था, अब की बार 2022 में उससे कहीं ज्यादा अधिक रूप से हमारे साथ जुड़ा हुआ है। और वो इतना परेशान है, वो, वो इस सरकार से इतना दुखी हो गया है कि वो, वो उसको लगता है उसको छला गया, ठगा गया, राम के नाम पे ठगा गया। राम को एक वोटर, वोट की वस्तु बना करके, राम के मंदिर को दिखा करके कि मैं मंदिर बनाऊंगा, तीन साल हो गए, मंदिर का कहीं अता पता नहीं है, और उससे वोट लेने के बाद उसी को ठगा गया। तो आज जो है सनातन धर्म, जैसा मैंने कहा कि खतरे में, आज पूरा प्रदेश खतरे में। आज विकास के नाम पे उत्तर प्रदेश में क्या दिख रहा है आपको? सिर्फ विनाश दिख रहा है और तो कुछ नहीं दिख रहा है। आप दो हज़ार सात की चाहे वो ब्राह्मण समाज के लोग हों, चाहे बैकवर्ड समाज के हों, चाहे किसान हो, चाहे महिलाएं हों, चाहे बेरोजगार हों, सब याद कर रहे हैं। तेईस लाख नौकरियां बेरोजगारों को दी थी बहन मायावती जी ने। उन्होंने तेईस तेईस नए जिले बनाए थे, साथ साथ उन्होंने कमिश्नरी बनाई थी, उन्होंने इसके साथ में एक दर्जन यूनिवर्सिटीज बनाई थी, मेडिकल कॉलेजेस आज की तरह नहीं जैसा कहते हैं कि हम तो पैंसठ मेडिकल कॉलेज बना रहे हैं, जितने सरकारी अस्पताल हैं हर जिले के वो टूटे फूटे उनको मेडिकल कॉलेज डिक्लेयर कर दिया।
ठीक है सर, अब खत्म करना होगा।
तो इस मैं आपको बताना चाहता हूं कि हमारे यहाँ चाहे वो नोएडा के एक्सप्रेस वे हो, चाहे जेवर एयरपोर्ट हो, चाहे गंगा एक्सप्रेस हो, जहां पर बगल में अपना पत्थर तो लगा रहे हैं लोग ला करके, लेकिन ये नहीं बताते हैं कि बगल में पहले एक पत्थर लगा हुआ है बहन मायावती जी का और उनका लगा हुआ है, और उसके बाद अपना पत्थर भी लगा करके और अपने लिए कहते हैं कि मैं ये काम करने जा रहा हूं।
ठीक है, एकदम आखिरी सवाल सर, आ, कहा यह जा रहा है कि आपके समधी, आपके बेटे, आपके दामाद, आपकी पत्नी सब चुनाव प्रचार में उतर गए हैं, तो क्या ये माना जाए कि बीएसपी में Satish Chandra Mishra जी का दबदबा बढ़ता जा रहा है, उनका कद बढ़ता जा रहा है?
देखिए, ये एक बार नहीं कई बार कह चुके हैं। ये बात सही है कि हमारे हमारे लड़के भी हमारे साथ में लगे हुए हैं, वो अपनी वो भी कर रहे हैं, हमारी पत्नी महिलाओं की सभाएं कर रही हैं, हजारों की संख्याओं में महिलाएं आ रही हैं, उसमें वो उनको एड्रेस कर रही हैं, उन, उनको बात बहन मायावती जी की पहुंचाने का काम कर रही हैं। लेकिन हमारे परिवार में न हमारा लड़का, न हमारी पत्नी, न हमारे दामाद, ये कोई भी चुनाव के मैदान में न है और न लड़ने जा रहे हैं। ये लोग सिर्फ और सिर्फ बहन मायावती जी को जो ये प्रदेश चाहता है, उत्तर प्रदेश में पांचवी बार मुख्यमंत्री बनाने के लिए अपना योगदान भी देने का काम कर रही हैं।
ठीक है सर,
और इसमें हमें नहीं समझ में आता लोगों को क्यों एतराज होता है।
इसी बात ठीक है सर, इसी बात पर समाप्त करते हैं। बहुत शुक्रिया आपका News18 के मंच पर आने के लिए, तमाम सवालों का जवाब।
बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
पांच।